Gujarat में गोहत्या पर होगी उम्रकैद, गायों के ट्रांसपोर्टेशन पर होगी 10 साल जेल। Gandhinagar Gujarat में अब गोहत्या पर उम्रकैद की सजा दी जाएगी। Assembly session के आखिरी दिन Cow Protection Law में संशोधन बिल पास किया गया। बता दें कि देश भर में गोहत्या पर ये सबसे सख्त सजा होगी। Gujarat में इसी साल नवंबर में Assembly election होने हैं। ट्रांसपोर्टेशन पर 10 साल की सजा। न्यूज agency ANI के मुताबिक शुक्रवार को Assembly में Goraksha के लिए कानून में संशोधन बिल पास किया गया। Gujarat Animal Preservation Act उन्नीस सौ चौवन में अब गायों के ट्रांसपोर्टेशन पर 10 साल की जेल होगी। इस कानून में 2011 में संशोधन किया गया था। पहले गोहत्या पर इस कानून के तहत सात साल की जेल होती थी। अब इसके तहत लगने वाली पेनल्टी को पाँच लाख रुपए कर दिया गया है। गाय, Ganga और Gita की रक्षा करनी है Rupani. reports के मुताबिक पिछले कई हफ्तों से Gujarat के सीएम Vijay Rupani Goraksha के लिए कड़े कानूनों की बात कह रहे थे। उन्होंने इस महीने की शुरुआत में एक बयान में कहा, bjp गाय, Ganga और Gita की रक्षा के लिए प्रतिबद्ध है। Gujarat में Goraksha कानून में बदलाव यूपी चुनावों में bjp की बड़ी जीत के बाद किया गया है। बता दें कि यूपी के सीएम Adityanath भी Goraksha अभियान के बड़े अगुआ माने जाते हैं। 2011 में गोहत्या पर लगा था बैन। Gujarat में 2011 में गाय और गोवंश के ट्रांसपोर्टेशन और स्लॉटरिंग पर रोक लगाई गई थी। उस वक्त narendra modi यहां के सीएम थे। इसी महीने जूनागढ़ में एक सभा के दौरान Rupani ने कहा था, Gujarat में गायों की रक्षा के लिए कानून बनाने पर हमने सुप्रीम कोर्ट में भी लड़ाई लड़ी। अब हम इस कानून को और सख्त करना चाहते हैं। हम इसी बजट सेशन में इस पर बिल पेश करेंगे।